Hey guys welcome to the fifth part of magnetic effect of electric current chapter ठीक है? आज हम अपना पिछले प्रीवियस वीडियो में हमने अपना current बनाना सीखा था मैग्नेटिक फ़ील्ड लाइन को चेंज करके। इस वीडियो में हम देखेंगे current के दो टाइप्स ठीक है? उसके बाद हम देखेंगे, आज हम देखेंगे जनरेटर ठीक है? जनरेटर कैसे काम करता है, उसकी वर्किंग प्रिंसिपल ठीक है? ये सब देखेंगे। इंपॉर्टेंट टॉपिक है जनरेटर उसका वर्किंग का आ जाता है आपके बोर्ड एग्ज़ाम में तो ध्यान से करिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
जैसा कि मैंने आपको कहा था, आज हम current के दो टाइप्स पढ़ेंगे। तो पहला टाइप है आपका अल्टरनेटिंग Current. इस current को हम बोलते हैं एसी Current, ठीक है? नाम तो सबने ही सुना होगा, ठीक है? एसी Current से मतलब ये नहीं कि जो एसी में current आता है, ठीक है? इसका नाम है अल्टरनेटिंग Current. ये होता क्या है, चलिए देखते हैं। The current which reverse direction after equal interval of time is called alternating current. ये डायरेक्शन रिवर्स करने का मतलब क्या, ये ना हर सेकंड में, मतलब अभी टाइम भी आपको बताएँगे, ये ना अपनी डायरेक्शन चेंज करता रहता है, ये एक सेम डायरेक्शन में नहीं चलता current, ठीक है। The frequency of AC current in India is 50 hertz. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लाइन है कि इसकी जो फ्रिक्वेंसी हो है वो 15 हर्ट्स है इंडिया में, ठीक है। And it reverse direction after every one upon hundred second, ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है। ये अपनी डायरेक्शन हर one upon zero point zero one seconds में अपनी डायरेक्शन बदलता रहता है, ठीक है। इसकी एडवांटेज क्या है? Advantage of alternating current is that alternating current can be transmitted over long distances. ये ऐसा current है जिसको ना हम बहुत ही दूरी तक पहुँचा सकते हैं, मतलब ट्रांसमिट मतलब पहुँचा सकते हैं, ट्रेवल करा सकते हैं, ठीक है, over a long distances without much loss of electrical energy, ठीक है। ज्यादा लॉस भी नहीं होता इलेक्ट्रिकल एनर्जी का, ठीक है। AC current can be produced by inverter, AC and generator, ठीक है। ये इसके यार ये ना ऐसा कोई टॉपिक नहीं कि आपको आपसे पूछ लेंगे अल्टरनेटिंग Current क्या होता है, ठीक है। इसमें से क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं कि एसी Current इंडिया में कितने हर्ट्स है, मतलब कितनी फ्रीक्वेंसी है एसी Current की इंडिया में, ठीक है, ऐसा क्वेश्चन आ सकता है। और ये पूछ सकते हैं कि ये अपनी डायरेक्शन कैसे कितने सेकंड्स में चेंज करता है, इसके एडवांटेज क्या है, ये सब आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है। ये ये चीज़ें नहीं पूछी जाएँगी कि अल्टरनेटिंग Current क्या होता है, ठीक है। अब पढ़ते हैं अपना सेकंड टाइप। तो हमारा सेकंड टाइप का current है डायरेक्ट Current, ठीक है। इसको कहते हैं हम डीसी Current. डीसी Current क्या होता है? If current flows in one direction only. देखो एसी Current क्या था, जो अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहा था। अब भाई उसका डिफरेंस में डीसी Current है, तो डीसी Current क्या होगा, जो अपनी डायरेक्शन नहीं चेंज करेगा, ठीक है, डायरेक्शन नहीं चेंज करता, एक ही डायरेक्शन में फ्लो करता रहता है। It is known as direct current. It can not be used for long distances. अब भैया इसको ना लॉन्ग डिस्टेंसेस के लिए यूज नहीं किया जाता, because ये ना अपनी बहुत ज़्यादा एनर्जी लॉस कर देता है। और अगर हमें इसे करवाना होता है तो तुमने देखा होगा सड़क पे कि तारों पे ना पर्स टाइप लटके रहते हैं, ठीक है। जब हम छोटे थे हम कहते थे तो पर्स लटका हुआ, वो पर्स नहीं होता, वो होता है एम्पलीफिकेशन, ठीक है। एम्पलीफिकेशन होता है वो, एम्पलीफायर उसको कहते हैं। बिकॉज इट्स, ये इसको क्यों नहीं यूज करते लॉन्ग डिस्टेंस से, because its signals get weak, उसके जो सिग्नल है वो वीक हो जाते हैं एंड रिक्वायर एम्पलीफिकेशन, ठीक है, एम्पलीफिकेशन हमें लगाना पड़ता है। दो डिवाइस जिसमें एसी अरे यार यहाँ पर एसी लिखा गया है, सॉरी, यहाँ पर डीसी आएगा, ठीक है। डीसी करंट आर मतलब प्रोड्यूस होते हैं वो है सेल और बैटरी और डीसी जनरेटर। जैसे कि मैंने आपको कहा कि एसी करंट अपनी डायरेक्शन हर one zero point zero one second में चेंज करता है, तो उसका ग्राफ कैसे बनेगा, अब ग्राफ भी सीख लो, ठीक है। ये हम बना रहे हैं एसी करंट का ग्राफ, ठीक है, एसी करंट का ग्राफ, ठीक है। यहाँ पर ये जो आपकी एक्स एक्सिस है ये आपकी टाइम शो करेगा और यहाँ पर होगा वेलोसिटी। अब मैंने क्या कहा, ये हर 0.01 सेकंड में अपनी डायरेक्शन चेंज कर रहा है। इट मीन्स यहाँ गया, डायरेक्शन चेंज की, फिर ऐसे, फिर ऐसे, फिर ऐसे, ठीक है। ये अपना डायरेक्शन चेंज कर रहा है बार बार। डीसी करंट क्या, जो डायरेक्ट होता है, मतलब वो डायरेक्शन नहीं चेंज करता, ठीक है। तो ये क्या होगा, ये तो आपका करंट हो गया, ठीक है। करंट को हम आई से रिप्रेजेंट करते हैं एंड आपका ये हो गया डायरेक्ट करंट, ठीक है। डायरेक्ट करंट, ये देखो डायरेक्शन चेंज ही नहीं कर रहा, ये एकदम सीधा चलता रहा है तो सीधा ही चलता जाएगा, ठीक है। एम्पलीफिकेशन की जरूरत होती है। एम्पलीफिकेशन कैसा दिखता है, वो पर्स टाइप होता है ना, ऐसा ब्लैक ब्लैक सा, ठीक है, उसको हम कहते हैं amplification.
Sorry for the disturbance. अभी हम जनरेटर स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात बताना चाहता हूँ। आज से हमारे चैनल पे कम्युनिटी पोस्ट पर कुछ क्वेश्चंस हम अपलोड किया करेंगे, ठीक है। जिस तरीके से अभी हमारे चैनल पर मैग्नेट की सीरीज चल रही है क्लास टेंथ के, उसके हम इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, वेरी शॉर्ट जो क्वेश्चंस होते हैं वो कम्युनिटी पोस्ट पर पोस्ट करेंगे। अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, वहां से आपको बहुत ज्यादा फायदा होगा, ठीक है। एक एक मार्क्स के जो क्वेश्चन होते हैं वहां से आपके क्लियर होते जाएंगे, ठीक है। मजा आए, क्विज टाइप हो जाएगा, ठीक है, वहां से आप कर लीजिए। Thank you.
एक जरा ये डिफरेंस भी देख लो एसी करंट और डीसी करंट के बीच का, ठीक है। एसी करंट हमने क्या पढ़ा था, इसको हम लॉन्ग डिस्टेंस तक ट्रांसमिट कर सकते हैं, मतलब ट्रांसफर कर सकते हैं विदाउट इफेक्टिवली, मतलब मच ज़्यादा लॉस बिना हुए, ठीक है, ज़्यादा लॉस नहीं हुए हुए इलेक्ट्रिकल एनर्जी का, ठीक है। सेकंड पॉइंट क्या आता है, it changes it direction at regular interval time. मैंने आपको क्या बताया था, एसी करंट की ये बार बार अपनी डायरेक्शन चेंज करता है 0.01 सेकंड में, ठीक है। थर्ड पॉइंट आता है, AC current can be produced by inverter, ठीक है, जो भी डिवाइस ये प्रोड्यूस करता है वो आपको यहाँ पर लिखना है। अब पढ़ते हैं डीसी। डीसी क्या है, it can not be transmitted, ये हम ज़्यादा दूर तक हम ट्रांसमिट नहीं कर सकते। It does not change direction, ये अपनी डायरेक्शन नहीं चेंज करता। DC current can can be produced by cell, battery और डीसी जनरेटर, ठीक है। ये था आपका डिफरेंस। है मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक जिसका नाम है जनरेटर, ठीक है। जनरेटर सुन के ये मत समझना कि मैं आपको ये वाला जनरेटर पढ़ाऊंगा, ठीक है, ठीक है। <laughs> ये तो शादी ब्याह वाला जनरेटर नहीं, आपके इसके अंदर का मामला पढ़ना है। तो क्या है वो, an electric generator also called dynamo, इसको ना जनरेटर को हम डायनामो भी कहते हैं, ठीक है। ये क्या है, it is a machine which generates electricity, ठीक है। ये ना इलेक्ट्रिसिटी बनाता है, ये ऐसा डिवाइस है जो इलेक्ट्रिसिटी बनाता है, क्या करके, by using the principle of electromagnetic induction. फंस गए, अगर आपको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन नहीं पढ़ा, नहीं पता क्या होता है तो आपको मेरी प्रीवियस वीडियो देख लीजिए, उसमें मैंने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन ही पढ़ाया था, ठीक है।
चलिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन क्या था? मैग्नेटिक फ़ील्ड को चेंज करके हम Current इंड्यूस करते थे, ठीक है? तो ये क्या करता है आपका generator? It converts mechanical energy into electrical energy. ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। कैसे भैया? आपने क्या करा था, आपने जब अपनी बार मैग्नेट को कॉइल के अंदर डाला था, मतलब मोशन किया था। अब जिस भी चीज़ को हम मोशन करते हैं तो उसके अंदर क्या आता है, मैकेनिकल एनर्जी आ जाती है, ठीक है। अब ये डिवाइस क्या करता है, उस मैकेनिकल एनर्जी को ना ये Current में मतलब प्रोड्यूस कर देता है, ठीक है। ये ना Current में वो कर देता है, उसे जनरेट, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट कर देता है। ये कितने टाइप्स के होते हैं? ये दो तरह के होते हैं, एसी जनरेटर और डीसी जनरेटर। अब हमें इसका प्रिंसिपल पढ़ना है जनरेटर का कि जनरेटर काम कैसे करता है, ठीक है, काम कैसे करता है, और यही चीज़ आती है, ठीक है, प्रिंसिपल भी और आपका वर्किंग, ठीक है। When a coil of insulated copper wire is rotated in a strong magnetic field, अभी एकदम टेंशन मत लेना कि मैं प्रैक्टिकली नहीं दिखा रहा, अभी दिखाऊँगा थोड़ी देर बाद, ठीक है। पहले हम थियोरेटिकली समझ लें, उसके बाद मैं आपको प्रैक्टिकली भी दिखाऊँगा। When a coil of insulated copper wire, insulated copper wire क्या, जिसके ऊपर आपका वो नहीं चढ़ी होती, प्लास्टिक सी चढ़ी रहती है ना तारों के ऊपर, वो नहीं चढ़ी होती, इसलिए हम इसे इंसुलेटेड कहते हैं। Is rotated in a strong magnetic field, ठीक है। फिगर में देखो, ये नॉर्थ साउथ पोल के बीच में ये जो रेक्टेंगुलर कलर की कॉइल पड़ी है ना, जहाँ पर कॉइल लिखा है, ये है वो, ठीक है। Current is induce, जब कभी भी हम इसे रोटेट करते हैं ना दो मैग्नेट के बीच में रख के, तो Current बनता है। क्या, कैसे बनता है? By the phenomena of electromagnetic induction, ठीक है। The direction of induced current is is determined by Fleming right hand rule. अब वो जो Current बना ना, उसकी डायरेक्शन हम कैसे पता लगाएँगे? फ्लेमिंग राइट हैंड रूल, ठीक है। समझ रहे हो ना, पीछे कॉन्सेप्ट सारे यूज हो रहे हैं तो आपको पीछे कॉन्सेप्ट आने चाहिए, सब मैंने करा रखा, ठीक है। द मेन डिफरेंस बिटवीन, अब जो मैंने आपको बताया था जनरेटर आपके दो तरह के होते हैं, उन दो जनरेटर के बीच में ना डिफरेंस है, वो क्या है? एसी जनरेटर और डीसी जनरेटर के बीच में एकमात्र डिफरेंस है कि एसी जनरेटर में slip rings are connected to carbon brush, slip ring, ठीक है। एसी जनरेटर में स्लिप रिंग्स होती हैं, यहाँ फिगर में देखो इस तरीके की स्लिप रिंग्स वहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, are connected to carbon brushes, while in DC generator split ring commutator are used. अब इन दोनों के बीच का डिफरेंस क्या है ये हम देखते हैं प्रैक्टिकली। अब देखो ये ना आपके पास दो जनरेटर हैं, एसी इलेक्ट्रिक जनरेटर और डीसी इलेक्ट्रिक जनरेटर। अब आपको मेन मेन डिफरेंस देखो क्या दिख रहा होगा भैया, नॉर्थ पोल साउथ पोल दोनों के पास है, ठीक है। यहाँ देखो वो जो लाल सी चूड़ी है ना, जहाँ पर ब्रश लिखा है कि ring one and ring two, ठीक है। ये एसी जनरेटर में तो दो रिंग होती हैं, इसको हम कह देते हैं स्लिप रिंग्स, ठीक है। और डीसी जनरेटर में खाली एक रिंग होती है, जिसको हम कह देते हैं स्प्लिट रिंग कॉम्यूटेटर, ठीक है, स्प्लिट रिंग कॉम्यूटेटर। ये ना मोटर में स्प्लिट रिंग कॉम्यूटेटर थी, एसी एसी इलेक्ट्रिक जनरेटर में ये दो रिंग्स आ गई है, ठीक है। ये कुछ कुछ ना मोटर जैसा ही है, ठीक है। अगर आपने मोटर पढ़ा है तो आपको ज़्यादा डिफिकल्टी नहीं होगी जनरेटर पढ़ने में। अब देखो ये तो आपका है एसी जनरेटर, ठीक है। रुक जाओ मैं लिख देता हूँ। ये ना एक हमने मॉडल बनाया था छोटा सा, समझाने के लिए, ठीक है यार, थोड़ा सा ना अच्छा समझ में आ जाता है इससे। इसको हम एसी जनरेटर एक हमने बनाया था। एसी जनरेटर के अंदर क्या होता है, देखो ये तो नॉर्थ पोल साउथ पोल, ये आपका दो मैग्नेट्स होगी, कहाँ होगी, मैग्नेटिक फील्ड इधर होगी, ठीक है। एसी जनरेटर क्या करता है, ये तो आपके कार्बन ब्रशेस होती हैं, इसमें ना ये एक रेक्टेंगुलर कॉइल, देखो ये एक रेक्टेंगुलर कॉइल है, इसका जो एक, एक कॉपर तार है वो आपका देखो अंदर से आ रहा है, वो कनेक्ट नहीं है इस वाली रिंग से, वो इस वाली रिंग से कनेक्ट है यहाँ पर, ठीक है। और जो आपका ये वाला पॉइंट है वो इस रिंग से कनेक्ट है। अब ये किस लिए मैंने बताया, जब आप रेक्टेंगुलर कॉइल को ऐसे क्या कहते हैं घुमाते हो ना, ऐसे ऐसे ऐसे, ये जब घूमती है तो ये क्या कहते हैं ऐसे कार्बन ब्रशेस, ठीक है, ये आपके है कार्बन ब्रशेस, यार ये थोड़ा सा गिर रहा है सॉरी, ठीक है। जब आप ऐसे घुमाते हो ना तो आपका कार्बन ब्रशेस नहीं घूमते, ये रिंग्स घूमती है, और ये कार्बन ब्रशेस ना इसके इस पे हमेशा लगे रहेंगे, हर टाइम लगे रहते हैं। दैट्स वाई जो आपका करंट है वो ऐसे फ्लो होता रहता है, ठीक है। ये तो आपका हो गया एसी जनरेटर, इसकी वर्किंग आपके कोर्स में नहीं है तो ये बहुत अच्छी बात होगी। अब हम पढ़ते हैं अपना डीसी जनरेटर। अब आपका डीसी जनरेटर के देखो क्या होता है। फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको थोड़ा सा बना के दिखा देता हूँ, ठीक है। ये तो आपकी है भैया कॉइल, ठीक है, थोड़ा सा नहीं, थोड़ा सा क्या सेम टू सेम एकदम मोटर जैसा ही है, ध्यान से समझो, ठीक है। ये आपका कॉइल हो गया, कॉइल इस तरह की होगी, ये रेक्टेंगुलर कॉइल होगी। अब ना यहाँ पर ये जो कार्बन एक होते हैं ये स्प्लिट रिंग्स, ठीक है, ये ना रिंग्स की तरह होते हैं, ये लगे रहते हैं आपका कार्बन ब्रशेस से, ठीक है, लगे रहते हैं आपके कार्बन ब्रशेस से। और ये जो आपके ब्रशेस होते हैं ये ना भाई ब्रश टाइप होते हैं, ठीक है, और ये कनेक्ट होते हैं आपका किससे, गैल्वेनोमीटर से, ठीक है, गैल्वेनोमीटर से। अब ये जो आपका रेक्टेंगुलर कॉइल है ये पड़ी रहती है मैग्नेटिक फील्ड में, ठीक है। ये हो गया आपका नॉर्थ, ये हो गया आपका साउथ, और रेक्टेंगुलर कॉइल का नामकरण कर देते हैं ए बी सी डी, ठीक है। ये आपकी होगी डायग्राम हो गया, ठीक है। इसको क्या कहते हैं हम, आर्मेचर, ये हो गया आपका गैल्वेनोमीटर, इसको कहते हैं हम कार्बन ब्रशेस। लिखूं क्या, वेट ए अब दिखा, सॉरी, कार्बन ब्रशेस, ठीक है। ये हो गया आपकी स्प्लिट रिंग्स, ठीक है, स्प्लिट रिंग्स। अब आपको क्या करना है, जैसे ही अब हम वर्किंग पढ़ना शुरू करते हैं, rotate the coil in clockwise direction, ठीक है। हमें ना अपने आप को रोटेट करना पड़ता है कॉइल को इन क्लॉकवाइज डायरेक्शन। अब क्लॉक कैसे घूमती है यार, अगर मैं इसको ऐसे कर दूं तो क्लॉक कैसे घूमती है, ऐसे घूमती है, ठीक है, ऐसे। और मैं अगर इसको ऐसे कर दूं तो कैसे घूमेगी, ऐसे। इट मीन्स वेट, मैं समझ लेता हूँ पहले खुद ही। देखो ये जो आपका ये था ना आर्मेचर, ये देखो इस तरीके से है, और क्लॉक ऐसे घूमेगी तो आर्मेचर को अगर मैं ऐसा मान लूँ तो ये भी ऐसे घूमेगा, मतलब ये चीज ऊपर आएगी, ए बी ऊपर आएगा और सी डी आपका नीचे जाएगा, ठीक है। ये ऐसे घूमेगी, ऐसे ऐसे ऐसे, ठीक है। तो चलिए अब पढ़ते हैं अपना। Rotate the coil in clockwise direction such that A B moves up, मतलब A B moves up, up आएगा और सी डी मूव्स डाउन, ठीक है। इस तरीके से देखो A B moves up and C D moves down, A B moves up, C D moves down, ठीक है। मतलब ये कॉइल ना कुछ इस तरीके से हो जाएगी, ठीक है।
Down magnetic field is from north pole से साउथ पोल मैग्नेटिक फ़ील्ड कहाँ है? नॉर्थ पोल से साउथ पोल है, ठीक है? अब सेकंड चीज़ क्या है? By applying Fleming right hand rule Fleming right hand rule क्या बताता? डायरेक्शन ऑफ़ इंड्यूस करंट बताता था वो, ठीक है? ये आपका फ्लेमिंग राइट हैंड रूल ठीक है? इधर, ये तो आपका मोशन जिधर की तरफ़ मोशन हो रहा मोशन की तरफ़ हो रहा, बाहर हो रहा, ठीक है? देखो, ये मेरा राइट हैंड है, ये क्या बताता था? डायरेक्शन ऑफ़ मोशन ठीक है? ये मैग्नेटिक फ़ील्ड ये करंट ठीक है? इस तरीके से होता था। मोशन किधर है? इधर। मैग्नेटिक फ़ील्ड किधर है? इधर। तो करंट किधर होगा? ऊपर की तरफ़, ठीक है? मोशन बाहर, मैग्नेटिक फ़ील्ड इधर तो करंट किधर है? ऊपर की तरफ़। तो आपका यहाँ से पता चलता है कि induced current in A B is from A to B ठीक है? ए टू बी अब हमें पता करना है सी डी में कि सी डी में कैसा करंट हुआ। देखो, ये था आपका Fleming right hand rule right hand सही करना, ठीक है? ये आपका डायरेक्शन ऑफ़ मोशन ये आपका मैग्नेटिक फ़ील्ड ये आपका करंट ठीक है? मैग्नेटिक फ़ील्ड किधर है? इधर। डायरेक्शन ऑफ़ मोशन किधर है? अंदर की तरफ़, ठीक है? अंदर की तरफ़ है डायरेक्शन ऑफ़ मोशन क्योंकि सी डी ए बी ऊपर आ रहा था सी डी अंदर जा रहा था, ठीक है? इस तरीके से था। तो ऐसे हो गया। अब जो आपको वेट मोशन किधर था? अंदर हाँ ऐसे, ठीक है? तो करंट किधर हुआ आपका? नीचे की तरफ़, ठीक है? तो current from induced current from is from C D C to D is downwards ठीक है? चलिए thus current flows from brush B one to brush B two ठीक है? ये आपका बी वन है ब्रश बी वन एंड ये है आपका ब्रश बी टू ठीक है? ये तो आपके ब्रश थे, ये बी वन मतलब इसका मतलब करंट कहाँ से गया? बी वन से ऐसे बी टू ठीक है? बी टू पे आया। अब हम पढ़ते हैं अपना second point after half rotation जैसे इसका हाफ़ रोटेशन होगा ना, ये ऐसे, ये हो गया हाफ़ पूरा कैसे होता है? जब ये पूरा ऐसे घूम जाता, ठीक है? After half rotation side A B and C D interchange जैसा कि मोटर में होता है यार, जब ये घूम के ये तो इधर आ जाएगा और ये पीछे से जाके ऐसे आ जाएगा इधर की तरफ़, ठीक है? मान लो ये ऐसे है, मान लो ये ऐसे ऐसे, और ये ऐसे घूम के आ गया तो मतलब ये जो साइड है, ये साइड ये साइड अब ये इधर नहीं आ जाएगी, ये देखो इधर आ गई, ठीक है? तो इस तरीके से हुआ। And C D moves up and N moves down and again current flows from भाई ये अब सिमिलर बात है, ठीक है? जिस तरीके से हमने मोटर में पढ़ा था, उस तरीके से ही जनरेटर में है, ठीक है? तो ये आप वर्किंग कर लेना और ये मैंने आपको लिखवा दिया। एक बार मैं पढ़ देता हूँ फटाफट से। सिंस वन ब्रिज ऑल एक ब्रश हमेशा कॉन्टैक्ट में रहेगा, ठीक है? With coil arm coil arm ये रही, ठीक है? कॉइल आर्म से हमेशा कॉन्टैक्ट में रहेगा and another brush always remain in contact with coil two ठीक है? हमेशा ब्रश आपके कॉन्टैक्ट में रहेंगे remain in contact with the coil arms moving down so current flows in direction only ठीक है? Current flows in direction only that is why जो करंट आपका प्रोड्यूस हुआ, वो है वह आपका डीसी करंट ठीक है? चलिए था आपका इलेक्ट्रिक जनरेटर। आता है क्वेश्चन आपके सामने which is more dangerous AC और डीसी ठीक है? एसी अल्टरनेटिंग करंट ज़्यादा डेंजरस होता है या फिर डीसी करंट तो इसका आंसर है AC it is dangerous AC ज़्यादा डेंजरस होता है, ठीक है? It is dangerous to use AC due to its high peak value high peak value क्या? देखो यार, जब आपने ग्राफ देखा था ना एसी का तो जैसे एक हाफ़ रोटेशन कंप्लीट करता है उसकी जो हाई पीक वैल्यू है ना, उसकी वजह से। या आप ज़्यादा डिटेल में आगे पढ़ेंगे, यहाँ टेंथ क्लास में खाली इतना काफ़ी है।
AC attracts the person, AC current alternating current attract करता है पर्सन को अपनी तरफ, ठीक है, हु टचेज इट, जो उसको टच करता है, एंड गिव्स अ शॉक, ठीक है, गिव्स अ शॉक, उसको दे देता है झटका बढ़िया वाला। तो इसलिए एसी आपका ज़्यादा डेंजरस है।
यहीं पे हमारा वीडियो को था एंड, ठीक है। यही यहाँ ये ये चीज़ें ध्यान रखो कि मैं ना एक सेपरेट सेपरेट वीडियोस जिसकी बना रहा हूँ ना, जिस तरह मैंने मोटर की एक सेपरेट बनाई, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन की सेपरेट बनाई, आपके जनरेटर की एक सेपरेट बना दी, ये सब सेपरेट इसलिए बन रही है बिकॉज ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ठीक है। अगर आपको जनरेटर ज़्यादा समझ नहीं आया तो मुझे कमेंट कर देना, एक सेपरेट वीडियो बना दूंगा। वैसे सिमिलर है एकदम मोटर से, तो टेंशन मत लो, उसकी वर्किंग आनी है। और आपका ध्यान रखना इनमें फ़र्क क्या होता है, इसमें ना स्लिप रिंग्स होती है। एंड जो मैंने आज क्वेश्चन आपको लास्ट क्वेश्चन कराया कि कौन सा ज़्यादा डेंजरस है, ये भी मैंने कम्युनिटी पोस्ट में डाला था, वहाँ जाकर आप अपना आंसर लिखिए। तो बस इसी के साथ करते हैं अपनी वीडियो को एंड। नेक्स्ट मोस्ट प्रोबेब आपकी एक वीडियो और आएगी अभी लेक्चर पे, जहाँ से आपके नोट्स एकदम कंप्लीट हो जाएंगे और सारा का सारा जो आपको मामला था सारा का सारा आपको मिल जाएगा। उसके बाद हम शुरू करेंगे अपने क्वेश्चंस करना, ठीक है। तो चलिए एंड करते हैं अपनी वीडियो को।